राजस्थान के विभिन्न क्षेत्रों के प्राचीन नाम क्या थे, राजस्थान का अक्षांशीय और देशांतरीय विस्तार, राजस्थान में प्राचीन जनपद, इन सब को देखने से पहले नमस्कार स्टूडेंट्स, आपका अपने चैनल पर स्वागत और अभिनंदन है। आज हम राजस्थान की महत्वपूर्ण जानकारी लेने वाले हैं, तो बढ़ते हैं सबसे मेन पॉइंट की ओर। राजस्थान का सबसे पहले हम अक्षांशीय विस्तार देखेंगे, जो कि तेईस डिग्री तीन मिनट उत्तरी अक्षांश से तीस डिग्री बारह मिनट उत्तरी अक्षांश यानी सात डिग्री का यह अंतर है उत्तर से दक्षिण में। राजस्थान का सबसे उत्तरी गांव कोणा गांव और दक्षिणी गांव है बोरकुंडा बांस बांसवाड़ा में। नेक्स्ट जो अपना है वो है देशांतरीय विस्तार। देशांतरीय विस्तार में उनहत्तर डिग्री तीस मिनट पूर्वी देशांतर से अठहत्तर डिग्री सत्रह मिनट पूर्वी देशांतर के मध्य राजस्थान स्थित है। राजस्थान की रेड क्लिफ रेखा, जो अंग्रेजी शासनकाल में रेड क्लिफ नाम के एक अधिकारी के द्वारा तय की गई थी, और रेड क्लिफ रेखा पे राजस्थान के कितने जिले स्थित हैं, इन सब की बात हम करेंगे। तो राजस्थान की उत्तर से दक्षिण, पूर्व से पश्चिम की दूरी और देख लेते हैं। तो राजस्थान की उत्तर से दक्षिण की जो दूरी है वह 826 किलोमीटर है, और जो पूर्व से पश्चिम यानी जैसलमेर से धौलपुर की जो दूरी है वो है आठ सौ उनहत्तर, जो कि ज़्यादा है उत्तर से दक्षिण की बजाय। बढ़ते हैं नेक्स्ट और महत्वपूर्ण अपने कंटेंट की ओर। सबसे पहले हम देखेंगे राजस्थान में कौन कौन से जनपद हुआ करते थे। तो राजस्थान के जो जनपद हैं वो योद्धे जनपद, जो कि राजस्थान के गंगानगर हनुमानगढ़ के क्षेत्र के आसपास योद्धे जनपद हुआ करता था। और जो दूसरा जनपद था वो था मत्स्य जनपद, और मत्स्य जनपद अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली और शूरसेन जनपद राजस्थान का सबसे पूर्वी जनपद, जो कि भरतपुर धौलपुर के क्षेत्र में। नेक्स्ट जो अपना जनपद हुआ करता था वो था दक्षिणी राजस्थान का। दक्षिणी राजस्थान का जनपद जब हम देखें तो वह है सीवी जनपद, जो कि चित्तौड़गढ़ के आसपास के क्षेत्रों में स्थित था। अब हम पुराने नामों को देखने से पहले राजस्थान की जो दूरी है अंतर्राष्ट्रीय यानी पाकिस्तान से राजस्थान के पड़ोसी देश, पड़ोस का जो देश है वो है पाकिस्तान, और उससे एक हज़ार सत्तर किलोमीटर की दूरी है वो राजस्थान की लगती है पाकिस्तान से। ये अंतर्राष्ट्रीय सीमा कहलाती है। तो राजस्थान की अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर स्थित जिले कौन कौन से हैं, तो वो हैं गंगानगर, बीकानेर, जैसलमेर और बाड़मेर, चार जिले स्थित हैं। दूरी है वो एक हज़ार सत्तर किलोमीटर की दूरी है। इस तरीके से हम याद कर सकते हैं बीका गंगानगर, बीकानेर, जैसलमेर और बाड़मेर। एस इसको बीबीजे के नाम से हम जी बीबीजे के नाम से याद कर सकते हैं। श्री गंगानगर को एस ले लेते हैं, एस बीबीजी के नाम से इसको याद कर सकते हैं। अपने की पॉइंट बना लें। टोटल जो स्थलीय सीमा है वो राजस्थान की अंतर्राष्ट्रीय सीमा 1070 किलोमीटर और अंतरराज्यीय सीमा यानी राजस्थान के अन्य राज्यों से सीमा लगती है वो है चार हज़ार आठ सौ पचास किलोमीटर। अब हम कुछ ज़िले देख लेते हैं कि राजस्थान की सबसे उत्तरी सीमा जो कि पंजाब से लगती है और सबसे छोटी सीमा लगती है उस पर स्थित ज़िले हैं गंगानगर और हनुमानगढ़, दो ज़िले लगते हैं। हरियाणा से लगने वाले ज़िले देख लेते हैं। हनुमानगढ़ एक ऐसा ज़िला है जो हरियाणा से भी लगता है और गंगा उसे पंजाब से भी लगता है। हरियाणा से लगने वाले ज़िले हनुमानगढ़, चूरू, झुंझुनू, अलवर, सीकर और भरतपुर। भरतपुर एक ऐसा ज़िला है जो उत्तर प्रदेश से भी लगता है और हरियाणा से भी लगता है। तो यहाँ सूरसेन जनपद है और अलवर का जो पुराना नाम है वो सालव प्रदेश भी है और मेवात भी है। नेक्स्ट जो उत्तर प्रदेश के ज़िले हम देख लेते हैं, भरतपुर, धौलपुर सबसे ज़्यादा ज़िले मध्य प्रदेश से लगते हैं और मध्य प्रदेश से लगने वाले ज़िलों के नाम हम देख लेते हैं। अब सबसे ज़्यादा दूरी भी मध्य प्रदेश से लगती है, किलोमीटर दूरी है वो सबसे ज़्यादा मध्य प्रदेश से लगती है। तो मध्य प्रदेश से लगने वाले ज़िले हैं वो हैं धौलपुर, करौली, सवाई माधोपुर, कोटा, बारा, झालावाड़, चित्तौड़गढ़, भीलवाड़ा और प्रतापगढ़, बांसवाड़ा। ये ज़िले मध्य प्रदेश से लगते हैं, यानी दस ज़िले राजस्थान के मध्य प्रदेश से लगते हैं, छः ज़िले गुजरात से लगते हैं। तो बांसवाड़ा, डूंगरपुर और उदयपुर, सिरोही, जालोर और बाड़मेर। इस तरीके से हमने सीमावर्ती ज़िले देखे और अंतर्राष्ट्रीय और अंतर्राज्यीय सीमा राजस्थान की देखी। हम अब बढ़ते हैं प्राचीन नामों की ओर। तो सबसे उत्तर की ओर चलते हैं। तो राजस्थान का सबसे प्राचीन नाम जांगल प्रदेश बीकानेर के आसपास का क्षेत्र कहलाता था जांगल प्रदेश। बागड़ जो कि चूरू के आसपास का क्षेत्र कहलाता था बागड़, ये बांगड़ है, अंक अणा की मात्रा है इस पे। और दक्षिणी राजस्थान का जो क्षेत्र है वो बागड़ है। अब मेवात प्रदेश कहलाता था अलवर का क्षेत्र, शेखावाटी कहलाता है। सीकर, चूरू, झुंझुनू तीन जिलों में फैला हुआ क्षेत्र कहलाता था शेखावाटी। अब ढूंढाड़ जो क्षेत्र है वो कहलाता है जयपुर के आसपास का क्षेत्र। अहिछत्रपुर नागौर का पुराना नाम है। इन प्रश्नों में से कई प्रश्न आपके सामने नेक्स्ट एग्जाम में होंगे, तो आप बड़े धैर्य के साथ सरल और सहज तरीके से इसको सीखते रहें। मुझे भी आपको सिखाने में आनंद आ रहा है, आप भी आनंद लें और विश्वास के साथ आगे बढ़ें। मांड प्रदेश है वो जैसलमेर का प्रदेश है, मांड प्रदेश। नेक्स्ट हमारा जो मारवाड़ है, मारवाड़ को हम देखते हैं जोधपुर पाली के आसपास का क्षेत्र है वो मारवाड़ कहलाता था। मेरवाड़ा का जो क्षेत्र है वो अजमेर के आसपास का क्षेत्र। फिर मगरा और गिरवा जो क्षेत्र है वो उदयपुर। अर्बुद सिरोही का पुराना नाम है। गोडवाड़, गोड गोडवाड़ में बाड़मेर, जालोर और सिरोही इस क्षेत्र को गोडवाड़ में शामिल किया जाता है। तो ये गोडवाड़ आप देख सकते हैं। और शिवी मेदपाट मेवाड़ ये चित्तौड़गढ़ के आसपास का क्षेत्र कहलाता था, सीवी मेदपाट और मेवाड़। बढ़ते हैं नेक्स्ट दक्षिणी पूर्वी राजस्थान की ओर। अब जो दक्षिणी पूर्वी राजस्थान का जो क्षेत्र है, सबसे पहले राजस्थान की राजधानी जयपुर, तो जयपुर के आसपास का क्षेत्र ढूंढाड़ कहलाता था। फिर आप जब भाषा सीखो, भाषाओं से संबंधित चैप्टर आपके सामने होगा, बस से राजस्थान अध्ययन से संबंधित महत्वपूर्ण वीडियो डाले जा चुके हैं, आप उन वीडियो को देख सकते हैं। सब ऑथेंटिक कंटेंट है। आपके नेक्स्ट एग्जाम में यहाँ से कई प्रश्न देखने को मिलेंगे। तो जयपुर के आसपास का क्षेत्र ढूंढाड़ और ढूंढाड़ी भाषा, ढूंढाड़ी बोली, ये सब बोलियों से संबंधित भी डाले हुए हैं। अन्य महत्वपूर्ण जो वीडियो हैं वो डाले जाएंगे ताकि आपके भर्ती एग्जामों में ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्न सही हों। इसी उम्मीद के साथ, इसी विश्वास के साथ हम आगे बढ़ रहे हैं। अब हम डांग क्षेत्र को देखेंगे तो डांग क्षेत्र कौन सा कहलाता है? धौलपुर, करौली और सवाई माधोपुर के आसपास का क्षेत्र डांग कहलाता है।
अब हम देखते हैं राजस्थान का दक्षिणी पूर्वी क्षेत्र जो कि हाड़ौती क्षेत्र कहलाता है, कोटा बूंदी बारा। ये जो क्षेत्र है ये कोटा बूंदी बारा का ये हाड़ौती क्षेत्र कहलाता है। यहाँ हाड़ौती बोली बोली जाती है। तो बोलियों का वीडियो डाला जा चुका है और भी महत्वपूर्ण कंटेंट बोलियों से संबंधित डाले जाएंगे ताकि आपके फैक्ट हैं वो बिल्कुल क्लियर हो जाएं। अभी बागड़, डूंगरपुर, बांसवाड़ा का क्षेत्र वागड़ कहलाता है। बांगड़ हमने ऊपर देख लिया जो शेखावाटी चूरू के आसपास का क्षेत्र कहलाता है, और ये है वागड़ जो कि डूंगरपुर बांसवाड़ा का क्षेत्र कहलाता है। मालव प्रदेश, अब हम देखेंगे मालव प्रदेश कौन सा है। मध्य प्रदेश से लगने वाला प्रतापगढ़ और झालावाड़ के बीच का जो क्षेत्र है वो मालव प्रदेश है। इस चैप्टर में, इस कंटेंट में महत्वपूर्ण प्राचीन नाम देखे, राजस्थान का दक्षांशीय और अक्षांशीय और देशांतरीय विस्तार देखा, फिर हमने महत्वपूर्ण जनपद देखे। तो मुझे उम्मीद है आपको बहुत कुछ समझ में आ गया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।